हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका चैनल पे। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त पवन ठाकुर और आप देख रहे हैं चैनल current new jobs. जैसा कि वीडियो के थंबनेल में आपने देख लिया है, इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं इस सप्ताह सरकारी विभागों में रिक्त पड़े पदों के लिए जो आवेदन आमंत्रित किए गए हैं उसकी जानकारी। अगर आपने पिछले सप्ताह का वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में दिया गया है, आप इस पर क्लिक करके पिछले सप्ताह का वीडियो देख के रिक्त पड़े पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का लाल सब्सक्राइब बटन नीचे दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको हर सप्ताह जो नई वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन इजीली आपके मोबाइल में आपको मिल जाए। चैनल के संदर्भ में अगर आपका कोई भी सुझाव है तो आप अपने बहुमूल्य सुझाव हमें इस फेसबुक आईडी के माध्यम से दे सकते हैं। आपके जो भी सुझाव हमारे पास आएंगे हम उन्हें अपने चैनल में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो ज़्यादा देर न करते हुए चलिए देखते हैं वीडियो और मिलते हैं वीडियो के बाद। विभाग का नाम है Central Bank of India, क्षेत्रीय कार्यालय Raipur. पदों का विवरण है। वर्ष 2023 की रिक्तियों के तहत उम्मीदवारों से बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों की कुल संख्या है तेरह। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता उम्मीदवार जो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों से स्नातक पास या फिर परास्नातक की डिग्री संबंधित विषयों में रखते हैं, वो उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा उम्मीदवार ने न्यूनतम 21 वर्ष की आयु को पूर्ण कर लिया हो और अधिकतम आयु को इन पदों हेतु 45 वर्ष निर्धारित किया गया है। आरक्षित वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवार जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, भूतपूर्व सैनिक वर्ग और पिछड़ा वर्ग से संबंध रखते हैं, उन उम्मीदवारों को आयु सीमा में नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। पदों के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को ऑफलाइन माध्यम से करना होगा। इन पदों के लिए ऑफलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 अप्रैल 2023 निर्धारित की गई है। पदों के लिए जो लिखित परीक्षा आयोजित की जानी है उस तिथि को उम्मीदवार को बाद में सूचित किया जाएगा। इन पदों के लिए उम्मीदवार को पद के अनुसार अच्छा मासिक वेतनमान दिया जाएगा। विज्ञापन के संबंध में विस्तृत जानकारी हेतु उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के बारे में संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पीडीएफ फाइल और विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक को दे दिया गया है।
विभाग का नाम है Assam power distribution company limited. पदों का विवरण है वर्ष 2023 की रिक्तियों के तहत उम्मीदवारों से असिस्टेंट मैनेजर और जूनियर मैनेजर के पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों की कुल संख्या रहेगी जूनियर मैनेजर इलेक्ट्रिकल और आईटी के 231 पद, असिस्टेंट मैनेजर ह्यूमन रिसोर्स के पाँच पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता को पद के अनुसार निर्धारित किया गया है। जूनियर मैनेजर पद के लिए उम्मीदवार किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों से डिप्लोमा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल और electronics engineering, IT, computer science या फिर इंजीनियरिंग और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में जिन उम्मीदवारों के पास में डिप्लोमा है वो उम्मीदवार जूनियर मैनेजर के पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। और जिन उम्मीदवारों के पास में एमबीए या फिर पीजीडीएम की डिग्री ह्यूमन सोर्स में या फिर पर्सनल मैनेजमेंट में या फिर इंडस्ट्रियल रिलेशन में या फिर सोशल वेलफेयर में जो उम्मीदवार डिग्री को रखते हैं वो उम्मीदवार असिस्टेंट मैनेजर पद के लिए योग्य होंगे और इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा उम्मीदवार ने न्यूनतम 21 वर्ष की आयु को पूर्ण कर लिया हो और उम्मीदवार की अधिकतम आयु 38 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। आरक्षित वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवार जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, भूतपूर्व सैनिक वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से संबंध रखते हैं, उन उम्मीदवारों को आयु सीमा में नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। इन पदों के लिए आवेदन शुल्क सामान्य वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवारों को दो सौ सतानवे दशमलव दो जीरो और बीपीएल वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवारों को सैंतालीस दशमलव दो जीरो रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। इन पदों के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को केवल ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि जूनियर मैनेजर पद के लिए 9 मई 2023 और असिस्टेंट मैनेजर पद के लिए 5 मई 2023 आवेदन की अंतिम तिथि रहेगी। इन पदों के लिए जो लिखित परीक्षा आयोजित की जानी है उस तिथि को उम्मीदवार को बाद में सूचित किया जाएगा। पदों के लिए उम्मीदवार को पद के अनुसार अच्छा मासिक वेतनमान दिया जाएगा। विज्ञापन के संबंध में विस्तृत जानकारी हेतु उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के बारे में संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पीडीएफ फाइल और विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक को दे दिया गया है।
विभाग का नाम है Central Bank of India. पदों का विवरण है वर्ष 2023 की रिक्तियों के तहत उम्मीदवारों से अप्रेंटिस पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों की कुल संख्या है 5000। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता उम्मीदवार किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों से जो उम्मीदवार स्नातक की डिग्री रखते हैं वो उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा उम्मीदवार ने न्यूनतम 20 वर्ष की आयु को पूर्ण कर लिया हो और अधिकतम आयु को इन पदों हेतु 28 वर्ष निर्धारित किया गया है। आरक्षित वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवारों को आयु सीमा में नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। इन पदों के लिए आवेदन शुल्क अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों को आठ सौ रुपये और जीएसटी देना होगा। विकलांग उम्मीदवारों को चार सौ रुपये और जीएसटी तथा अन्य सभी उम्मीदवारों को आठ सौ रुपये आवेदन शुल्क और जीएसटी देने होंगे। पदों के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को केवल ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 3 अप्रैल 2023 निर्धारित की गई है। पदों के लिए जो लिखित परीक्षा आयोजित की जानी है वो अप्रैल दूसरे सप्ताह में संभावित है। इन पदों के लिए पद के अनुसार अच्छा मासिक वेतनमान उम्मीदवार को दिया जाएगा। विज्ञापन के संबंध में विस्तृत जानकारी हेतु उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के बारे में संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पीडीएफ फाइल और विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक को दे दिया गया है। विभाग का नाम है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन। पदों का विवरण है वर्ष 2023 की रिक्तियों के तहत उम्मीदवारों से डिस्ट्रिक्ट हॉर्टिकल्चर ऑफिसर के 10 पदों हेतु और डिप्टी डायरेक्टर के हॉर्टिकल्चर के 3 पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता उम्मीदवार किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं पास, बीएससी, बीए या फिर एमएससी, एमए संबंधित विषयों में जो उम्मीदवार डिग्री को रखते हैं वो उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा उम्मीदवार ने न्यूनतम 18 वर्ष की आयु को पूर्ण कर लिया हो और अधिकतम आयु को इन पदों हेतु 42 वर्ष निर्धारित किया गया है। आरक्षित वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवार जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, भूतपूर्व सैनिक वर्ग और विकलांग वर्ग से संबंध रखते हैं उन उम्मीदवारों को आयु सीमा में नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। पदों के लिए आवेदन शुल्क सामान्य वर्ग से संबंध रखने वाले पुरुष उम्मीदवारों को एक हज़ार रुपये, महिला उम्मीदवार, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के उम्मीदवार और आरक्षित वर्ग से संबंध रखने वाले पुरुष उम्मीदवारों को दो सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। विकलांग उम्मीदवारों को इन पदों के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा।
पदों के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को केवल ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 अप्रैल 2023 निर्धारित की गई है। पदों के लिए जो लिखित परीक्षा आयोजित की जानी है, उस तिथि को उम्मीदवार को बाद में सूचित किया जाएगा। इन पदों के लिए उम्मीदवार को पद के अनुसार अच्छा मासिक वेतनमान दिया जाएगा। विज्ञापन के संबंध में विस्तृत जानकारी हेतु उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के बारे में संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पीडीएफ फाइल और विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक को दे दिया गया है। विभाग का नाम है पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन। पदों का विवरण है district defence services welfare officer group A के पदों हेतु उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों की कुल संख्या है ग्यारह। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता को पद के अनुसार निर्धारित किया गया है। उम्मीदवार जो इस कॉलम में दर्शाई गई शैक्षणिक योग्यता को पूर्ण करते हो, वो उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा उम्मीदवार ने न्यूनतम 25 वर्ष की आयु को पूर्ण कर लिया हो और अधिकतम आयु को इन पदों हेतु पचपन वर्ष निर्धारित किया गया है। आरक्षित वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवारों को आयु सीमा में नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। इन पदों के लिए आवेदन शुल्क भूतपूर्व सैनिक वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के उम्मीदवार, विकलांग उम्मीदवार जो पंजाब राज्य से संबंध रखते हैं, उन उम्मीदवारों को पाँच सौ रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग से संबंध रखने वाले उम्मीदवार जो पंजाब राज्य से संबंध रखते हैं, उन उम्मीदवारों को सात सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क देना होगा और अन्य सभी उम्मीदवारों को पंद्रह सौ रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। इन पदों के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को केवल ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 12 अप्रैल 2023 निर्धारित की गई है। पदों के लिए जो लिखित परीक्षा आयोजित की जानी है, उस तिथि को उम्मीदवार को बाद में सूचित किया जाएगा। इन पदों के लिए वेतनमान उम्मीदवार को रुपये बेसिक सैंतालीस हज़ार छः सौ मासिक वेतनमान के तहत उम्मीदवार को वेतनमान दिया जाएगा। विज्ञापन के संबंध में विस्तृत जानकारी हेतु उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के बारे में विस्तृत जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पीडीएफ फाइल और विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक को दे दिया गया है। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और वीडियो के बारे में कमेंट करना। नीचे कमेंट बॉक्स दिया गया है, आप उसमें अपने कमेंट टाइप कर सकते हैं। वीडियो के संदर्भ में अगर आपकी कोई भी आशंका है तो आप अपने मैसेज हमें इस फेसबुक आईडी पे भेज सकते हैं। आपके जो भी मैसेज हमारे पास आएंगे हम उसका उत्तर आपको जल्द से जल्द देंगे।
अंत में वीडियो को देखने के लिए और चैनल को ढेरों सारा प्यार देने के लिए मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और विनम्र निवेदन करता हूं कि आप लोग इसी तरह से वीडियोस को देखते रहिए और दूसरों के साथ में शेयर करते रहिए। उम्मीद करता हूं नेक्स्ट सप्ताह एक नई वीडियो के साथ मुझे आप लोगों से फिर से रूबरू होने का मौका मिलेगा। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और स्वस्थ रहिए। Thank you.